एवरीबॉडी, क्या हाल चाल है? बढ़िया होंगे, बढ़िया होने भी चाहिए। एक्टिव हो, एक्टिव हो और बढ़ाते रहो अपने नंबर। मैंने हर बार आपको बोला है, क्लासेस बढ़िया चल रही हैं, आपको स्केड्यूल मिल गया होगा। जो हमारा प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें जाना, ओपन करना, उसकी डिटेल्स डिटेल्स में आपको क्लास स्केड्यूल मिल जाएगा। आपको पता है हमारे तीन अलग अलग सेशन चल रहे हैं, एक चल रहा है फ्यूचर एंड ऑप्शन, दूसरा चल रहा है इंट्राडे और तीसरा चल रहा है एक्सपोर्ट बिजनेस बिल्डिंग, जिसमें हम जीरो से एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे। इसमें सारी चीज़ें आप सीख जाओ। तो ये व्हाट्सएप ग्रुप का जो नए लोग हो वो पहले वाले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, उससे ज्वाइन कर लेना। बहुत सारी चीज़ें हम लोग कर रहे हैं। हमारी जिस सीरीज़ को हम टारगेट करके चल रहे हैं उसका नाम है पाँच करोड़ पाँच साल में हमें बनाने हैं। जितने लोग यहाँ पे एक्टिव हो, कंटिन्यूसली क्लास करते हो, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट हम इस चीज़ को अचीव कर ले जाएंगे, क्योंकि मैंने किया है इस चीज़ को अचीव, इससे ज़्यादा अचीव किया है एक्चुअली। और अब जो टाइम है उस टाइम में आप बहुत आगे जा सकते हो। जिस तरीके से कंट्री ग्रोथ की तरफ बढ़ रही है, रिसेंटली वोट एंड अकाउंट आया है, आपने देखा है बहुत सारी चीज़ें इस समय Stock market हो चाहे बिजनेस हो, दोनों चीज़ों में जो गवर्नमेंट का फोकस है वो बहुत ज़्यादा है ग्रोथ की तरफ। तो आप लोग अगर आ, मेरे साथ चलोगे जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ, बस आपको उस चीज़ को अप्लाई करते जाना है सीरियसली। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताऊंगा और कैसे करनी वो भी समझाता जाऊंगा, तो हम इस टारगेट को ज़रूर अचीव कर लेंगे। बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन हो रहा था कि सर मिनिमम कितना कैपिटल चाहिए होता है, तो हजार रुपए मिनिमम चाहिए होता है जिससे आप स्टार्ट कर सकते हो। समझ रहे हो, हजार रुपए का मतलब समझते हो? मैं पंद्रह सौ रुपए लेके आया था जब मैं अट्ठारह साल का था दिल्ली में, और पंद्रह सौ रुपए में मैंने आने वाले पाँच छह साल में अच्छा खासा अमाउंट बना लिया था। वो पाँच करोड़ के ऊपर ही था। और अब तो टाइम बहुत तेज चल रहा है, तो हजार रुपए से हम लोग पाँच हजार तक जाएंगे। तो उसका पूरा रोड मैप मैं अपलोड करूंगा कल की किस तरीके से हम लोग प्लान आउट करेंगे चीजों को, कि एक से पांच कैसे बनाना है, फिर पांच से पचास कैसे बनाना है, फिर उस पांच पचास में से डाइवर्ट किस तरीके से छोटे बिजनेस में करना है। बिजनेस स्टार्ट करना is very important, without that this target will not be achieved under any case. Stock market and business both things, दोनों चीजों को साथ में लेके चलना अति आवश्यक है। तो आप चाहे किसी भी तरीके से कितनी भी लोअर मिडिल क्लास से भी लोअर पुअर कैटेगरी में भी बिलोंग करते हो, अगर अपने आप को कंसीडर करते हो कि भाई मेरे पास कुछ भी नहीं है, तब भी आप कर ले जाओगे। बस दिमाग चाहिए होता है। इस चीज को मैंने अप्लाई किया। लोग मुझसे बोलते हैं इतनी कम एज में आपने कैसे कर लिया? दिमाग, क्योंकि दिमाग पैरों से ज्यादा तेज भागता है। समझ में आ रहा है? बस आपको फोकस करना है ये सीरीज में, पूरी सीरीज पूरे पांच साल आपको यहाँ पे एक्टिव रहना है, और इतना रहने का दम रखते हो तो फिर जिंदगी भर आप बस क्या ही कहो, अपने आप ही आपको समझ में आ जाएगा। खैर कंटिन्यू करेंगे। देखो बहुत सारे लोगों को, अगर पिछली क्लास आपने करी है, मैंने आपको कॉल समझाया था, कॉल क्या होती है, कैसे बाई किया जाता है, सब चीजें समझाई थी, ठीक है। लाइव अभी हम देखेंगे। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हम समझने वाले हैं पुट के बारे में। देखो कॉल और पुट मैंने आपको बताया था, फ्यूचर एंड ऑप्शन में फ्यूचर पेरेंट होते हैं, ऑप्शंस बच्चे होते हैं, दो बच्चे होते हैं, कॉल और पुट। कॉल के बारे में हमने सारे बेसिक को समझ रखा, जिसने नहीं देखा हो जाके प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट के अंदर आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन की प्लेलिस्ट मिलेगी, जीरो से उठाया है। क्लास शेड्यूल हर वीकेंड में आएगा क्लासेस, तो आप लोगों को जितनों ने क्लास नहीं की हुई है इस पूरे वीक में वो सारी क्लासेस देख लेना। टोटल दस क्लासेस अब तक हो चुकी है और पूरी सौ के आसपास पहुंचेगी।
आज हम पुट की बात करेंगे। पीई करके इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, इसको बोलते हैं पुट यूरोपियन। देखो पुट बहुत शानदार चीज है। कई बार ऐसा हुआ है कि एक रुपए का पुट पचास हजार साठ हजार तक गया है, तो एक रुपए लगा के लोगों ने पचास साठ हजार रुपए भी कमाए हैं, पांच हजार लगा के अस्सी नब्बे हजार रुपए भी कमाए हैं। तो पुट बहुत पावरफुल है। तो आज हम उसी चीज को समझने वाले हैं। यूरोपियन हम यूज करते हैं क्योंकि पुट यूरोपियन इसको कहा जाता है, इसलिए। खैर पुट की दो चीजें आपको मैंने पहले भी बताई थी कि पुट को बाय किया जाता है जब मार्केट मंदी की तरफ जा रहा हो, गिर रहा हो। जब मार्केट गिर रहा होता है, मंदी की तरफ जा रहा होता है, तो पुट को बाय किया जाता है। इसका मतलब जो बायर होता है वो पुट को कंसीडर कर रहा होता है खरीदना बियरिश मार्केट में। बियर का मतलब समझते हो, दो तरीके के मार्केट होते हैं, एक होता है बियरिश मार्केट, एक होता है बुलिश मार्केट। बेयर जब लड़ने आता है भालू तो वो पंजा मारता है, पंजा मतलब ऐसे मारता है, आपने देखा होगा मूवी में भी, तो नीचे की तरफ मारता है, तो बियरिश मतलब नीचे की तरफ मार्केट गिरना। दूसरा मार्केट होता है बुलिश, बुल मारता है, ऐसे सर मारता है। बुल दिखाता हूं, मेरे पास एक बुल रखा हुआ है, लाओ भाई, ये देखो मेरा stock market बुल, ये, ये trading सेटअप ही है, दिखाऊंगा कभी आपको। तो ये जो है ये मारेगा तो ऐसे उड़ाएगा, ऐसे, तो जब ये ऐसे उड़ाएगा तो आदमी ऊपर जाएगा। तो बुल का मतलब होता है, बुलिश का मतलब होता है मार्केट ऊपर जाना, मार्केट ऊपर जा रहा होता है तो बुलिश होता है। तो पुट को बाय किया जाता है जब मार्केट नीचे जा रहा हो। ये सारी चीजें एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, समझ में आ रहा है? इनको करना इतना आसान नहीं है, उसके लिए बहुत प्रैक्टिस लगती है, लेकिन आसान कोई भी चीज नहीं होती। अगर आप सही से प्रैक्टिस करते हो, सही से सीख के कॉन्सेप्ट, फंडामेंटल्स, हर चीज को बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से सीखोगे तो ऑटोमेटिकली आप चीजों को करना सीख जाओगे। समझ में आ रहा है ना? इंडिया के अंदर बहुत सारे ट्रेडर्स हैं, फेल हो रखे हैं, पचानवे परसेंट लोग फेल हैं, क्योंकि वो देख देख के करते। कभी देख के किसी को नहीं करना है, आपको चीजें सीखनी है और अपनी स्ट्रेटेजीज बनानी है, अपनी चीजें बनानी है। जब आपको कॉन्फिडेंस आ जाए तो बहुत छोटे से स्टार्ट करो, बहुत छोटे से, बल्कि पेपर trading से, ठीक है ना। किसी की बातों में मत आना कि ये खरीदो वो खरीदो, ये खुद नहीं कुछ नहीं जो बता रहे होते हैं हवाबाजी कर रहे होते हैं। समझ में आ रहा है आपको? कोई भी कॉल कॉल पुट ये सब ऐसे ही है, बस किसी की सुनना नहीं है, अपना सीखना है, है ना, ठीक है। और अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, किसी को लग रहा है बुलिश मार्केट है या न्यूट्रल मार्केट है, तो वो पुट को सेल करेगा, मतलब पुट को खरीदेगा। अगर मार्केट गिर रहा होगा, उसको लगेगा मार्केट गिरेगा तो पुट को खरीदेगा, और अगर मार्केट उसको लग रहा होगा बढ़ेगा, ऊपर जाएगा, तो वो पुट को बेचेगा, सेलर बेचेगा। सेम इसका अपोजिट कॉल में था, आपको याद होगा। और आगे बढ़ते हैं, एक एग्जांपल लेके चीजों को समझते हैं। अभी अगर हम रिसेंटली किसी पुट को देखें तो ये पुट आएगी आठ फरवरी की पुट है दो हज़ार चौबीस, इक्कीस नौ सौ पीई ऐसे लिखा होता है। ये आपके सामने फोटो आ गई। ये जो है ये फोटो अभी आप ऐप खोलोगे तो ऐप में आपको दिख जाएगा, मतलब अभी तो एक्टिव नहीं है बट मार्केट टाइम में ओपन करोगे आप तो आपको दिख जाएगा। तो ये जो पुट है, ये पुट को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। आठ फरवरी दो हज़ार चौबीस का पुट है, इक्कीस नौ सौ पी। अब इसको समझते हैं ये है क्या और किस तरीके से अप्लाई होता है। इसको अगर आप परचेज करने जाओगे तो ये बोलेगा कि आपको प्रीमियम पे करना है एक सौ अट्ठानवे।
एक सौ अट्ठावन। हम लोग अपनी ईज ऑफ अंडरस्टैंडिंग के लिए इसको सौ रुपये मान लेते हैं क्योंकि हम कैलकुलेशंस करेंगे, ठीक है। वैसे एक्चुअल में वन फिफ्टी एट है बट हंड्रेड रुपीज मान लेते हैं। और इसकी एक लॉट में टोटल पचास नंबर के पॉइंट्स होते हैं, शेयर्स होते हैं। निफ्टी की बात कर रहा हूँ, ये निफ्टी है, ठीक है। तो निफ्टी है, टोटल लॉट के अंदर फिफ्टी है, तो फिफ्टी के बाद तीन लॉट है, तो हम ऐसे अप्रॉक्सीमेटली मान के चल रहे हैं। मान लो हमने टोटल वोटल सब हटा दिया, ये तो समझाने के लिए था। मान लो टोटल प्रीमियम मुझे पे करना पड़ रहा है इस निफ्टी के पुट को लेने के लिए पांच हजार रुपए, ये प्रीमियम है, समझ में आया। निफ्टी का पुट है आठ फरवरी दो हजार चौबीस का, इक्कीस नौ सौ पी लिखा हुआ। इसको बाय करने के लिए बाय करने के लिए बाय कौन करेगा? बाय वो करेगा जिसको लगेगा मार्केट गिर रहा है। पुट बाय करने की बात हो रही है, उसको लग रहा है मार्केट गिर रहा है, वो करेगा बाय। तो बाय करने के लिए मुझे जो प्रीमियम पे करना पड़ रहा है, मान लो पांच हजार पे करना पड़ रहा है, ठीक है। बायर इधर है, सेलर इधर है। देखो जब भी कोई चीज बाय कर रहे हो तो तभी बाय हो पाएगी जब कोई सेल कर रहा होगा। मार्केट है, मार्केट में ऐसा नहीं है कि कोई चीज आप खरीद रहे हो और बेचने वाला कोई नहीं है। बेचने वाला और खरीदने वाला दोनों एग्जिस्ट करेंगे तभी मार्केट के अंदर trading हो सकती है। ऑब्वियसली बात है, आपके पास कोई चीज है, आप मुझे दोगे तभी तो मैं आपको कुछ दूंगा ना। ऐसा तो है नहीं कि आप एग्जिस्ट ही नहीं करते हो। अगर आप यहाँ पे नंबर नहीं लाओगे, आप यहाँ पे एक्टिव नहीं रहोगे लाइव, आप यहाँ पे आओगे ही नहीं एक्टिव, तो मुझे भी ऐसा लगेगा मैं फालतू मेहनत कर रहा हूँ, इतना काम, इतना टाइम में से अपना फैमिली टाइम, अपना काम का टाइम, सब कुछ निकालने के बाद भी क्लास बना रहा हूँ विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन। तो you have to consider this in your way कि कोई इंसान एफर्ट लगा रहा है, सिर्फ इसीलिए कि मेरे दिमाग में अब बस एक चीज है लाइफ में कि हजार लोगों की जिंदगी में मुझे एक रोल प्ले करना है, और वो रोल प्ले ऐसा करना है कि उनकी हजारों की आने वाली पुश्तें भी ऐसी बन, बना के जाएं वो लोग कि भैया सेट हो जाए। और मुझे पता है अगर एक हजार में से सौ लोग भी सीरियस, बहुत एक्स्ट्रा सीरियस हो गए और उन्होंने पांच करोड़ वाला टारगेट अचीव कर लिया, पूरे पांच साल मेरे साथ चल दिए, तो उनकी आने वाली पुश्तें सच में आगे ही बढ़ेंगी। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि एक बार जो पांच करोड़ अचीव कर लेता है वो पचास के नीचे नहीं रुकता है, अगर उसके अंदर थोड़ा सा भी दिमाग है, और दिमाग आपके पास आ ही जाएगा अब आप इस सीरीज में एक्टिव रहोगे। तो ये जो सपना है, इस सपने को वैसे मैंने सारे सपने आज तक अपने पूरे किए, ये एक समझ लो और सपना है, इसको भी पूरा करना चाह रहा हूँ। बट इसमें आप अगर एक्टिव नहीं रहोगे तो यहाँ से फिर मोटिवेशन जाता है, क्योंकि जैसे आपका मोटिवेशन मैं हूँ वैसे मेरे मोटिवेशन ये नंबर है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ लोग अपने दोस्तों को, घर वालों को, सबको बताओ, कोई भी सीख सकता है, कोई भी अप्लाई कर सकता है एट एनी एज। सौ रुपए के प्रीमियम में मुझे पांच हजार प्रीमियम पे करना पड़ रहा है अगर मैं बायर हूं, ठीक है। इक्कीस नौ सौ पुट अगर मैं बायर कर रहा हूं और मैं बायर हूं, तो मैं क्या सोच रहा हूंगा? मैं ये सोच रहा हूंगा कि ये मार्केट नीचे जाएगा। मैंने आपको बताया बायर कब आएगा पुट को खरीदने, जब उसको मार्केट मंदी में जाता हुआ लगेगा, जब उसको ऐसा लग रहा होगा कि इक्कीस नौ सौ के नीचे होगा निफ्टी। आठ फरवरी की बात कर रहे हैं, वो ये मान के चल रहा होगा कि आठ फरवरी के खत्म होते होते मार्केट टाइम ये जो निफ्टी है ये इक्कीस नौ सौ के नीचे बंद होगा। इक्कीस आठ सौ हो सकता है, इक्कीस पांच सौ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इक्कीस ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड के नीचे होगा बंद, इसको पक्का ऐसा लग रहा है। ऑन the other hand दूसरा जो सेलर है वो पुट कब बाय करेगा? देखो पुट कब सेल करेगा, पुट को सेल कब किया जाएगा? जब किसी को लग रहा होगा कि मार्केट बुलिश है, मार्केट ऊपर जाएगा। मार्केट नीचे जाएगा तो पुट खरीदी जाएगी, मार्केट ऊपर जाएगा किसी को लग रहा है तो पुट को सेल करेगा। तो सेलर को ऐसा लग रहा है कि मार्केट जो है ये आठ फरवरी वाला ये इक्कीस हज़ार नौ सौ नहीं, ये हो सकता है बाईस हजार क्रॉस कर जाए, ये हो सकता है बाईस हजार पांच सौ क्रॉस कर जाए। इसका मतलब इसको ऐसा लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा आठ फरवरी तक, इसको ऐसा लग रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा। तो इन दोनों ने मिलकर लगा ली शर्त। अब शर्त के लिए मैंने आज दो नाम रखे हैं जो बहुत ज्यादा एक्टिव दिखते हैं मुझे हमारी सारी क्लासेस में। आप लोग कमेंट करते हो ना, मैंने आपको बोला है अपना नाम और स्टेट जरूर कमेंट किया करो, मुझे दिखता है कितने लोग एक्टिव हैं। तो बहुत सारे लोग हैं जिनके नाम मुझे याद हो गए, तो उसमें से मैंने दो नाम निकाल लिए, एक रिया शर्मा है और एक ये है ऋतुज, ये बहुत एक्टिव है। तो आज इन दोनों के बीच में शर्त लगाते हैं और देखते हैं कौन जीतता है। रिया और ऋतुज ने शर्त लगाई, इनकी शर्त जो लगी वो ये लगी, रिया ने बोला कि मैं <coughs> बायर हूं और मैं पुट को बाय करूंगी क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है इक्कीस नौ सौ के नीचे जाएगा मार्केट, क्योंकि मैं बाय करूंगी तो मैं सौ रुपए प्रीमियम पे कर रही हूं और सौ रुपए का टोटल लॉट से मल्टीप्लाई करके मैं टोटल पांच हजार प्रीमियम ऋतुज को पे कर देती हूं। ऋतुज ने कहा ठीक है, बहुत अच्छी बात है। ऋतुज सेलर है, उसको लग रहा है कि मार्केट जो है ये ऊपर जाएगा, तो ऋतुज ने कहा ठीक है। ऋतुज ने कहा मार्केट इक्कीस नौ सौ हो सकता है, इक्कीस नौ सौ पचास हो सकता है, बाईस हजार भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन नीचे नहीं जाएगा। इसको लग रहा है कि मार्केट इक्कीस नौ सौ के नीचे जाएगा, इक्कीस पांच सौ, इक्कीस हजार कुछ भी जा सकता है। अब इन दोनों के बीच लग गई शर्त। अगर हम बात करें <coughs> रिया की, रिया ने जो डिपॉजिट किया है शर्त लगाने के लिए, जो डिपॉजिट दिया है वो प्रीमियम का दिया है, बस बात को समझना। प्रीमियम का जो डिपॉजिट दिया है वो मान लो पांच हजार रुपए इसने दिया, पचास है और सौ का प्रीमियम देके इसने पांच हजार रुपए डिपॉजिट कर दिए। ऋतुज की अगर हम बात करें, अगर मार्केट इक्कीस नौ सौ क्रॉस करके इक्कीस नौ सौ पचास जाता है या बाईस हजार जाता है, कुछ भी जाता है, मतलब ये शर्त जीतता है, तो इसको इसने जो प्रीमियम पे किया है वो पूरा का पूरा इसको मिल जाएगा, मिल जाएगा क्योंकि ये शर्त जीत गया। और अगर ये शर्त हार गया, अगर मार्केट इक्कीस पांच सौ चला गया, मान लो ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड चला गया, तो ये शर्त हार गया। अगर ये शर्त हार गया तो इसने ये बोला रिया ने, बेटा एक काम करना, ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड अगर मार्केट नीचे चला गया है तो इन दोनों का जो डिफरेंस है, मतलब नौ सौ माइनस पांच सौ, चार सौ, फोर हंड्रेड पर शेयर मुझे तुम पे करोगे। बस जस्ट इमेजिन ये डिपॉजिट कितना कर रही है, फाइव थाउजेंड रुपीज, और अगर ये जीत गई तो इसको कितना मिलेगा, मान लो अगर इक्कीस पांच सौ हो गया तो इसको मिलेगा फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड इसने पे कितना किया था, हंड्रेड पर शेयर, इसको मिलेगा फाइव हंड्रेड पर शेयर, पांच गुना, मतलब पांच हजार का पांच गुना, पच्चीस हजार रुपए मिल जाएगा इसे एक बार में। और कहीं ये इक्कीस हजार चला गया निफ्टी, इक्कीस हजार चला गया निफ्टी तो इसको दस गुना, समझ लो, just just try to understand. On the other hand ये कुछ भी जाए, चाहे इक्कीस नौ सौ पे ही रह जाए, इक्कीस नौ सौ पचास, बाईस हजार, तेईस हजार पचास, कुछ भी चला जाए, इसको उतना ही मिलेगा जितना इसने प्रीमियम पे किया। तो अगर मैं बात बोलूं कि इसके पास रिस्क कितना है, किसके पास, रिया के पास, तो आप कहोगे सर इसके पास लिमिटेड रिस्क है क्योंकि इसने जो पैसा लगाया है वही जाएगा इसका मिनिमम। लेकिन इसके पास प्रॉफिट कितना है सर, अनलिमिटेड प्रॉफिट है, because अगर निफ्टी बहुत गिर गया पुट तो ये तो मजा है, तो लाखों में पहुंच जाएगा, पच्चीस हजार तो ऐसे ही हो रहा और हो जाता है। ऑन the other hand अगर हम इसकी बात करेंगे तो इसके अगर आप प्रॉफिट की बात करोगे तो इसको प्रॉफिट ये कुछ भी क्रॉस करे इसको प्रॉफिट उतना ही मिलेगा जितना इसने प्रीमियम डिपॉजिट किया, लिमिटेड प्रॉफिट, प्रॉफिट लिमिटेड है इसका। लेकिन इसका रिस्क, अगर ये हार गया, जस्ट इमेजिन अगर ये हार गया और ये निफ्टी बहुत ज्यादा नीचे चला गया तो कौन रिकवर करके पैसा देगा? कोई प्लेटफॉर्म तो देगा नहीं, आप जो प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हो वो तो देगा नहीं। अच्छा, अकाउंट बनाने के लिए भी मैं आपको लिंक दे चुका हूं, फिर से दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में भी, उसी से बनाना। हम लोगों को आइडिया रहता है कि भाई कौन कौन किस किस तरीके से एक्टिव है। आपकी मर्जी, नहीं बनाना चाहो मत बनाना, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिस लिंक को एंजल वन का मैं दे रहा हूं आपको, वो एक लिस्टेड कंपनी है और लिस्टेड कंपनी कहीं ना कहीं ऑब्वियस सी बात है स्टेबल रहती है। अभी आपने रिसेंटली देखे बहुत सारे ऐप क्रैश हुए हैं, तो आपको ध्यान रखना है इस चीज को। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसी से डीमैट अकाउंट बनाना, आइडिया रहता है। और लास्ट में हमें जब हम डिस्कशंस करेंगे तो ईजी रहेगा क्योंकि मैं उसी पे दिखाऊंगा आपको करवा के चीजें। तो इसको जो रिस्क है कौन कवर करेगा अगर ये हार गया तो? भैया यही तो देगी पैसे, इसका डिपॉजिट बहुत ज्यादा होगा। मतलब अगर बाय करने के लिए पुट डिपॉजिट पांच हजार देना पड़ रहा है तो सेल करने के लिए बेटा लाख रुपए डिपॉजिट मांगा जाएगा। मैंने आपको पहले भी बोला, कॉल के अंदर इसी तरीके से समझाया था आपको मैंने। तो यहां पे भी वही सिनेरियो बन रहा है। यहां पे जीतने की जो प्रोबेबिलिटी है वो इसकी ज्यादा है सेलर की, तभी ये ज्यादा डिपॉजिट कर रहा है। इसकी बायर की जीतने की प्रोबेबिलिटी सिर्फ और सिर्फ बीस प्रतिशत है, ट्वेंटी परसेंट, और इसके जीतने की प्रोबेबिलिटी अस्सी परसेंट है। इसीलिए पुट को बाय किया जाने का केस जब मार्केट मंदी में होता है तो रिस्की होता है। जो हवाबाजी कर रहे हैं ना लोग, स्क्रीनशॉट डाल के या वीडियो छोटे छोटे बना के मैंने पुट बाय करके एक करोड़ कमा लिया, वो सब फेक है, बिल्कुल बिलीव मत करना, सब फेक है। समझ में आ रहा है? पुट बाय करके मैंने एक करोड़ कमा लिया, दो करोड़, ऐसे नहीं होता है, ऐसे नहीं होता है। अभी डेटा रिलीज किया है सेबी ने, मैक्सिमम ट्रेडर्स ऐसे ही हो रखे हैं, क्योंकि वो नहीं, ऐसे नहीं होते चीजें, चीजें बहुत टेक्निकलिटी बहुत ज्यादा है इसके अंदर। You have to be very much strong in your concept. That's why I'm trying to make you understand each and everything from the very basic and zero level. And I'm telling you, seller is on the better side always because he is depositing more, ज्यादा पैसा देके कम कमाने की कोशिश है उसकी।
ये कम पैसा देके ज्यादा कमाने की कोशिश कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है इसके पास रिस्क ज्यादा है। पांच हजार देके हजारों की बात कर रहा है, ये लाख देके हजार कमाना चाह रहा है। ये एक लाख रुपए देके पच्चीस हजार रुपए कमाएगा, पांच हजार रुपए कमाएगा, दस हजार रुपए कमाएगा, ये पांच हजार लेके चालीस हजार कमाने की सोच रहा है। समझ में आ रहा है? This is practically difficult, this is practically it's fine, can be done. इसलिए मैंने आपको बोला एच एन आई जो ज्यादा पैसे वाले लोग हैं फ्यूचर ऑप्शन में, ऑप्शन फ्यूचर तो अभी हम आगे मैक्स करेंगे hedging, they are basically on the better side. कभी कभी आप सेल करने की कोशिश करोगे, सेल ही नहीं कर पाओगे because आपके पास फंड ही नहीं होगा उतना। करेंगे हम आगे देखेंगे। समझ में आया? मैंने आपको कॉल और पुट का बेसिक सारा समझा रखा है। आगे बढ़ते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप पहले वाले लिंक से जरूर ज्वाइन कर लेना, और सीरियसली बार बार आपको बोल रहा हूँ, एफर्ट लगा रहा हूँ, तो इस एफर्ट को समझो और अपनी लाइफ में अप्लाई करो। मैं बस ये चाहता हूँ कि लाइफ बदले, लोगों की जिंदगी बदले। मैंने अपनी बदली और मुझे रियलाइज हुआ कि एक जिंदगी बदलती है परिवार के अंदर तो सबकी बदल जाती है। तो आप अगर अपनी लाइफ बदल लोगे तो सबकी बदल जाएगी, आने वाली जनरेशन भी और जो आपके साथ आपके पेरेंट्स हैं सबकी। उनके लिए आप बहुत कुछ कर सकते हो और करना भी चाहिए। और चाहे आप लड़के हो, चाहे आप लड़की हो, चाहे आप स्कूल में हो, चाहे आप कॉलेज में हो, आपको लाइफ में बहुत कुछ अचीव करना है। ये सिंगल लाइफ है, ये ज़िंदगी एक ही है। और जिस जगह आप पैदा हुए हो, जिस लेवल पे आप पैदा हुए हो, जिस कंडीशन में आप पैदा हुए हो, उसको बदलना आपकी जिम्मेदारी है। ऐसे मान के चलो भगवान अगर हमें डिफिकल्ट सिचुएशन में रखते हैं शुरुआत में लाइफ के, तो क्योंकि वो आपको जानते हैं कि आप कर सकते हो अचीव। अगर किसी को बहुत अच्छी सिचुएशन मिली होती है तो भगवान को नहीं लगता यार इसके बस की है नहीं, इसको दे दो अभी से। पर जिसके बस की होती है उसी को तकलीफ दी जाती है, क्योंकि वही तकलीफ से बढ़ के आगे निकलता है। आप देख लेना उठा के, मैक्सिमम लोग जीरो से ही हीरो बन रहे होते हैं। इसलिए हमारे सारे सेशंस का नाम जीरो टू हीरो ही होता है। समझ में आया? तो अपने आप कॉन्फिडेंस रखो और मेरे ऊपर भरोसा रखो, चीजों को सीखो, समझो, अप्लाई करो लाइफ में, लोगों को जोड़ो। ज्यादा लोग देखेंगे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और आपको भी मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है। ठीक है, अपना नाम स्टेट कमेंट सेक्शन में लिखो और व्हाट्सएप ग्रुप पहले वाला लिंक कमेंट में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम कर लेना, दोनों का लिंक दे दूंगा, इंस्टाग्राम भी प्रोफाइल का दे दूंगा। कोई कंफ्यूजन कोई डाउट होता है इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करके आप पूछ सकते हो। I try to help you out in that case. बहुत सारे stocks लोग लोगों ने जो हमने एनालाइज किए थे, खुश हैं बहुत सारे लोग, क्योंकि लास्ट बहुत सारे stocks जितने भी हमने डिस्कशन में लिए हवा में उड़ गए, एक आध को छोड़ के। तो दस में से एक तो ऑब्वियसली बात है, वो भी लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए शानदार ही है। मैं कभी आपको कोई भी स्टॉक ऐसा एनालाइज करके नहीं दूंगा जो अच्छा नहीं है, क्योंकि वो सारे स्टॉक अच्छे ही होते हैं। तो मेरी कुछ इक्कीस strategies हैं जो मैंने पिछले बारह साल में बनाई हैं, आगे हम उनकी बात करेंगे। वो ऐसी स्टेप, बहुत सारे लोग पूछते हैं सर आपका सारे स्टॉक भागते हैं, ऐसा कैसे? वो भागते हैं इसीलिए है क्योंकि वो स्ट्रैटेजीज जो है वो एक्सपीरियंस है, वो कोई आ, बुक में लिखी हुई स्ट्रैटेजीज नहीं है। तो आगे अगर होगा तो आपको जरूर वो स्ट्रैटेजीज बताऊंगा। आपको अगर समझनी है तो उसको भी कमेंट सेक्शन में लिख देना कि सर वो बताओ स्ट्रैटेजीज भी, और अपना नाम और स्टेट ये कमेंट सेक्शन में लिखो। तो अगर आपको स्ट्रैटेजी सीखनी है तो आगे हम उसकी भी बात करेंगे। पहले हम बहुत सारी चीज़ें सीखने को बहुत कुछ है, खुली किताब नहीं हूँ मैं, बंद किताब हूँ, धीरे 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 पेज खुलेंगे और आपको सीखते जाना है, समझते जाना है। ठीक है, खुश रहो, दिमाग लगाते रहो, मेहनत करते रहो, पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करो और अपने एम, अपने टारगेट को एक गोल बना के उसकी तरफ चलते रहो। जय श्री राम।